स्टार्ट करते हैं आज हमारे agriculture technology का अगला topic, write the difference between manures and the fertiliser. चार में चार अंक लाने का मैं तरीका बता रहा हूं, फोर में फोर पा सकते हो। हम जब मैन्यूज की बात करते हैं तो सबसे पहले मैंने बताया था दिस इज कंप्लीटली ऑर्गेनिक, ये पूर्णतः क्या होते हैं, कार्बनिक होते हैं, ऑर्गेनिक होते हैं। जबकि ये क्या होते हैं, टोटली इनऑर्गेनिक होते हैं, इनऑर्गेनिक होते हैं, अकार्बनिक होते हैं। ठीक है, ये पॉइंट पहला। दूसरा पॉइंट, मैन्यूज कब यूज किए जाते हैं, क्या आपको पता है? अगर आप बेसिक जो है धान या गेहूं या किसी भी बागवानी फसल या कुछ भी फसल की बात करें तो मैन्यूज जो है फसल लगने के पहले यूज होते हैं, जबकि फर्टिलाइजर क्या है, फसल लगने के बाद यूज होते हैं। जैसे धान बुआई कर लिए, धान ग्रो हो गया थोड़ा सा, उसके बाद उसमें यूरिया, डीएपी और वो सब चीज करते हैं। ऐसा नहीं करते जिस दिन धान बुआई कर रहे हैं उसी दिन आप यूरिया और डीएपी को छिड़क रहे हैं, नहीं करते वैसा। तो manures is use before cropping, ठीक है, लिखो यहां पर फसल लगने के पूर्व यूज होता है, लगने के पूर्व यूज होगा। इसको मैं भी समझा देता हूं। जैसे कि अगर हम विलेज एरिया की कुछ बात करें, कहीं पर मूंगफली लगा रहे हैं, किसी जगह पर आ, आ, लाइक कोई बागवानी की फसल लगा रहे हैं, कोई सब्जी भाजी वाली फसल लगा रहे हैं, उस कंडीशन में होता क्या है कि पहले गोबर खाद या फिर गोबर खाद से रिलेटेड चीजें, गोबर खाद नहीं है तो उसका कोई ऑल्टरनेट ऑप्शन जैसे कि वर्मी कंपोस्ट, ठीक है, ये सब चीजें जो है कब लगाए जाते हैं, फसल लगने के पूर्व लगाए जाते हैं। और ये है आपका फर्टिलाइजर फसल लगने के बाद, फसल लगने के बाद के बाद प्रयोग होता है। ठीक है, समझ में आया? ठीक है, धान की फसल इतनी बड़ी बड़ी हो गई, अब उसको क्या करना है, बड़ा करना है, इतना बड़ा करना है, पहले इतना था इतना बड़ा करना है, तो क्या करेंगे उसमें उस समय यूरिया लगा देंगे, छिड़क देंगे, या तो डीएपी छिड़क देंगे या सुपर फॉस्फेट छिड़क देंगे, if required muriate of potash यानी पोटास छिड़क देंगे। उसके बाद वो धान की फसल लहलहा के बड़ी हो जाती है। जब उसमें धान के जो है बालियां आने लगती हैं, उस दौरान पानी की सख्त जरूरत पड़ती है और उस समय न्यूट्रिशन की बहुत वैल्यू होती है। जब धान की बाली निकल जाएगी, उसके अंदर दूध भर जाएगा, मिल्क, मिल्क मतलब चावल जो होता है जब ग्रो कर रहा होता है उसके अंदर धान की पैडी क्रॉप की मैं की बात कर रहा हूं, धान का छिलका के अंदर राइस है, और राइस क्या है जब शुरुआत में क्या होती है वो ग्रो कर रही होती है, निकल रही होती है, तो मिल्की रहता है।
उसके बाद वही तो सॉलिड बन जाता है, बाद में वही राइस बनता है, बहुत न्यूट्रिशियस होता है। लेकिन मैं एक बड़ी बात बताऊंगा अभी कि वो न्यूट्रिशियस को क्यों इतना जो है हम न्यूट्रिशियस जो है जिसमें न्यूट्रिशन ज्यादा है, जैसे हम उसको घर लेकर आते हैं तो धान से राइस निकालते हैं और राइस को जब हम खाते हैं तो क्यों न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता, ये बात बताऊंगा मैं भी आपको। जबकि उसमें न्यूट्रिशन है, हाँ उसमें प्रोटीन नहीं होगा ऑब्वियसली, लेकिन उसमें क्या है आपका कार्बोहाइड्रेट भी रिक्वायर्ड है आपके लिए, बॉडी के लिए, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। चलो भाई मैं बताऊंगा उसे। तो फसल लगने के पूर्व और फसल लगने के वो बाद होता है। खाद जो होता है यानी मैन्यूज जो होते हैं वो धीरे धीरे क्या है, धीरे धीरे यानी कि स्लोली क्या करते हैं, सॉइल में, सॉइल में मिक्स्ड होते हैं, ठीक है। तो it mixing of manures is very slowly slowly in the soil, but whenever we talk about the fertilizers, तो फर्टिलाइजर्स में बात करेंगे तो यहां पर fastly fastly mixed in the soil, in soil, मृदा में ये तेजी से घुल जाते हैं, तेजी से घुल जाते हैं। इसके बाद चौथा पॉइंट लिखना है, पोषक तत्वों की मात्रा, पोषक तत्वों की मात्रा इसमें क्या होती है, कम होती है, क्योंकि आप मैन्यूज जो बनता है वो तो नेचुरली बन रहा है, आप डंप कर दिए किसी जगह गोबर और वहीं से क्या पड़ा हुआ है छह महीने तक, बाद में उसे जाके वहां पर क्या करते हैं, डंप करते हैं, कहां पर, खेतों में। लेकिन क्या आप उसको पता है कि वो गोबर खाद में देखते हैं कि बहुत सारे धूल, डस्ट, अनवांटेड चीजें हैं, अननेसेसरी चीजें भी उसमें मिली हुई हैं, क्योंकि ओपनली पड़ा हुआ था कहीं पर। तो यहां पर क्या है, न्यूट्रिशन का जो क्या जो कॉम्पोजिशन है, जो परसेंटेज है वो क्या होती है, कम होती है। जबकि यहां पर आप ये बात याद रखना, एक बोरी यूरिया या एक बोरी डीएपी की जब देखते हैं वो तो सिर्फ और सिर्फ न्यूट्रिशियस है, न्यूट्रिशियस कंटेंट है वो, उसमें कोई वेस्ट मटेरियल नहीं निकलता। तो इसमें लिख रहा हूं, इसमें पोषक तत्वों की मात्रा, तत्वों की मात्रा मात्रा अधिक होती है, अधिक होती है। ठीक है, लास्ट वन, ये भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आखिरी वाला। देखो चार में चार कब मिलता है मैं बता रहा हूं। चार में चार उस कंडीशन में मिलेगा जब आप कंटेंट को क्या लिखोगे, बेहतर लिखोगे। दूसरा, आप उसको कब मजबूर कर दोगे कि सा-, चार में साढ़े तीन मत दे, जब आप एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा लिख देते हो। अभी हम एक पॉइंट एक्स्ट्रा लिख रहे हैं, फिफ्थ पॉइंट, उसके बाद एग्जाम्पल लिख देंगे तो वो मजबूर हो जाएगा कि चार में चार दे ही देगा, क्योंकि आपका एक भी कंटेंट डाइल्यूटेड कंटेंट नहीं है, सामान्य कंटेंट नहीं है, सब अपने आप की कोई यूनिकनेस को बता रहा है। ये ऑर्गेनिक है, ये फसल लगने के पहले हो रही है, ये क्या है, स्लोली क्या है, मिक्स्ड होता है सॉइल में, मतलब सॉल्युबिलिटी थोड़ी स्लो होती है। यहां पर बात करते हैं कि ये न्यूट्रिशन का जो है परसेंटेज इसमें कम है, तो ठीक है। आखिरी लिखते हैं कि मृदा की उर्वरता, मृदा की उर्वरता, fertility of the soil is increase, उर्वरता बढ़ते जाती है, बढ़ते जाती है। ठीक है, ये क्या लिखेंगे, है ना, यहां पर लिखेंगे fertility of the soil is gradually increased, और यहां पर क्या लिखेंगे, fertility, fertility is gradually decrease, gradually decrease. ठीक है, यहां पर ग्रेजुअली डिक्रीज होता है। कैसे होता है इस बात को आप लोग थोड़ा यहां नोट करना। होगा क्या, थोड़ा इधर देखें। आज अगर किसी खेत में, मान लो टू एकड़ का एक खेत है, टू एकड़ के खेत में क्या कर रहे हो आप, यहां पर मैन्यूज डाल रहे हो, गोबर खाद खूब डाल रहे हो, वर्मी कंपोस्ट वगैरह और बहुत सारे ग्रीन खाद या समथिंग ये चीजें डाल रहे हैं। अब इस जगह पे क्या हो गया भाई, इस जगह पर बेसिकली हम देखते हैं कि भले न्यूट्रिशन का परसेंटेज उसमें कम है, लेकिन वो ऑर्गेनिक है, पहला वो ऑर्गेनिक है और क्या है, वो धीरे धीरे भले मिक्स होगा, लेकिन सॉइल की क्वालिटी, सॉइल की फर्टिलिटी को लगातार इंक्रीज करता है, लगातार इंक्रीज करता है। कहने का मतलब कि भाई जितना इसमें क्रॉपिंग करेंगे तो क्रॉप तो अपना न्यूट्रिशन सक करेगा ही करेगा। अब चलो वो जितना हमने डाला था, डंप किया था, वो न्यूट्रिशन सक भी कर लिया तो, लेकिन सॉइल को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। किसने? मैन्यूर्स ने। जबकि इधर देखो सिनेरियो, यहां पर क्या होगा, इसी टू एकड़ में आप सपोज टू, टू बोरी जो है आपने यूरिया छिड़का, मान लो टू बोरी आपने डीएपी किया, एक बोरी आपने पोटास लगाया, एक बोरी मान लो सुपर फॉस्फेट लगाया, तो टू एकड़ में आज जितना इसका कंजम्पशन है, जितना आज इसको कंज्यूम, इसने कंज्यूम किया है, अगले वर्ष उतना ही देना पड़ेगा या उससे ज्यादा देना पड़ेगा। आप उसको दो को एक नहीं कर सकते।
अगर ऐसा करेंगे तो होता क्या है, सुनिए। अब यहां पर देखो ये सॉइल जो है इसकी फर्टिलिटी मान लो कुछ रही होगी, कोई भी व्हाटएवर कुछ भी परसेंट मान लो, मान लो इसकी फर्टिलिटी 40% थी, हमने वहां पर क्या कर दिया, रिमेनिंग 60% को फुलफिल करने के लिए यूरिया, डीएपी, सुपर फॉस्फेट और पोटास उसमें डाल दिया। डालने के बाद क्या हुआ कि यहां की फर्टिलिटी उस वर्ष के लिए, उस तत्कालीन समय के लिए तो बढ़ गई, और जिसे प्लांट ने क्या किया, उस न्यूट्रिशन को सक भी कर लिया, क्रॉप भी बहुत शानदार हुआ, प्रोडक्शन भी पर बहुत अच्छा हुआ। एक मैन्यूर यूज करते हैं तो इधर मान लो एक एकड़ में मान लो 15 क्विंटल थे, इधर देखते हैं कि 20 क्विंटल हो रहे हैं, 5 क्विंटल एक्स्ट्रा हो रहा है फॉर एग्जाम्पल। लेकिन आप लॉन्ग टर्म के लिए सोचेंगे कि हर वर्ष इसमें लगातार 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 क्या है, फर्टिलाइजर का परसेंटेज बढ़ाते जाएंगे, नहीं भी बढ़ाए तो एटलीस्ट उतना तो रखना पड़ेगा जितना पास्ट ईयर यूज किए थे। यहाँ की सॉइल पूरी तरह से रिजिड हो जाती है, ठोस हो जाती है, माने कि वहां पर कहना चाहिए, एकदम कहना चाहिए, कोई भी फसल उसमें जब आप उगाते हैं ना तो वो अच्छे से ग्रो नहीं कर पाती। कब तक ग्रो नहीं कर पाएगी? जब तक उसमें हम फर्टिलाइजर नहीं डालेंगे। तो ये ऐसा एक है कि इस फर्टिलाइजर के बिना ये सॉइल काम ही नहीं कर सकती। और इधर देखो, यहां पर आपने मान लो गोबर खाद पहले साल जो है मान लो 4 ट्रैक्टर ट्रॉली में आपने उसे डंप किया था, अगले वर्ष नहीं हो पाए आपके पास, खाद मिला ही नहीं बिल्कुल, कोई बात नहीं, उसमें फसल उगाओ, प्रोडक्शन भले 15 क्विंटल का 14 क्विंटल देगा या 15 का 15 भले देगा, लेकिन उसकी सॉइल की क्वालिटी डिग्रेड नहीं होती। अगले वर्ष फिर करो फिर उतना देगा, अगले वर्ष फिर करो उतना ही देगा, लेकिन नुकसान नहीं होता। तो सॉइल की क्वालिटी को भले वो इंक्रीज करने में हेल्प मिलता है, जैसे कि अगर आपने एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन इसमें डाला था मैन्यूर के फॉर्म में और क्रॉप ने सबको सक नहीं कर पाया जितना रिक्वायर्ड था उसने यूज किया, बाकी सॉइल में पड़ा रहा, तो सॉइल की क्वालिटी इंक्रीज होती चली गई। सॉइल इंक्रीज, सॉइल की क्वालिटी कैसे होती है बता रहा हूं, एयरी होना चाहिए। आपको मैं यहां पर पॉइंट बताता हूं, एक जो मान लो धान कोई भी खेत है, कोई भी लैंड है, सॉइल है, तो सॉइल कैसी होनी चाहिए? तो आप लोगों को मैं कल पीएच वाली बात बता रहा था। देखो सोरेनसन नाम के साइंटिस्ट ने क्या किया है ना, 0 से लेकर 14 तक के स्केल बनाया, जिसमें कि हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन के आधार पर, जिसे हम पीएच वैल्यू कहते हैं, सोरेनसन नाम के साइंटिस्ट ने खोजा था। अगर इसकी वैल्यू, पीएच की वैल्यू एग्जैक्टली 7 है तो ये न्यूट्रल होता है, बिलो 7 होता है तो ये एसिडिक होता है, और एबव 7 होता है तो ये बेसिक नेचर का यानी कि क्षारीय प्रवृत्ति का होता है। ये क्षारीय होता है, यह अम्लीय होता है।
ठीक है, अब समस्या ये है कि अगर सॉइल की क्वालिटी को हम देखें तो क्या होनी चाहिए। तो जनरली अगर एसिडिक होगा, एसिडिक नेचर होगा ना, तो उसमें छोटे-छोटे जो लाइक एल्गी, छोटे-छोटे जो ग्रासेस, छोटे-छोटे जो एनिमल्स वगैरह हैं, वो एसिडिक नेचर में सब मारे जाते हैं, वो सब के सब ग्रो नहीं कर पाते, वो माइग्रेट करके दूसरी तरफ चले जाएंगे। जबकि हर किसी का क्या है, लाइक उस सॉइल की क्वालिटी को बढ़ाने में किसी न किसी तरह से उसका योगदान है। तो एसिडिक नेचर जो है हार्मफुल है। आप कहेंगे तो बेसिक अच्छा होना चाहिए। अरे बेसिक नेचर मतलब क्या, सॉल्ट का लेवल बढ़ गया सॉइल में, लवण का की मात्रा बढ़ गई। तो सॉल्ट का लेवल जैसे ही बढ़ गया, उसके बाद हुआ, उसके बाद, उसके बाद क्या हुआ, सॉल्ट का लेवल जैसे ही बढ़ जाएगा तो आप यहां पर देखेंगे water holding capacity, water holding capacity क्या हो जाती है, वो डिक्रीज हो जाती है। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी क्या हो जाती है, वो डिक्रीज हो जाती है। तो दोनों में समस्या है, तो करें तो करें क्या? तो सॉइल की क्वालिटी ऐसी होनी चाहिए, ना ज्यादा बेसिक ना ज्यादा एसिडिक, लगभग न्यूट्रल के आसपास होना चाहिए। ठीक है, मतलब मैं कह दूंगा 6.8 है तो भी चल जाएगा भाई, 7.24 है तो भी चल जाएगा। ठीक है, मतलब साढ़े छह से साढ़े सात के बीच में मान लो ये आपकी सॉइल की क्वालिटी होनी चाहिए। ठीक, समझ में आया? अच्छा, अगला पॉइंट यहां पर समझते हैं कि यदि हमारे पास ये आपने सॉइल की ये पॉइंट को देखा तो आप ये बात को क्यों नोटिस नहीं कर पा रहे हैं कि फर्टिलाइजर एंड मैन्यूर्स को बेसिकली हम यूज क्यों करते हैं? यूज तो इसलिए करते हैं भाई हम उनको न्यूट्रिशन देना है सॉइल को। तो क्या सॉइल को हम ऐसा कुछ करें कि ना फर्टिलाइजर का यूज करना पड़ेगा ना ही यहां पर मैन्यूर का यूज करना पड़ेगा? तो कुछ ऐसा भी मेथड हम कर सकते हैं। या दूसरे टर्म में मैं कहूं कि क्यों ना हम फसल को बार बार बदल बदल के लगाएं, क्रॉप रोटेशन करें, जिसके कारण है आपका अलग अलग प्रकार की ये सॉइल की जो क्वालिटी है बिकॉज ऑफ क्रॉप रोटेशन वो क्या रहेगी, मेंटेन रहेगी। नहीं समझ आया? मैं कह रहा हूं कि एक ही जगह एक ही फसल लेने के बजाय आप क्या करो, वहां पर अलग अलग प्रकार की क्रॉपिंग पैटर्न का यूज करो। तब हम बात करते हैं, हेडिंग डालिए क्रॉपिंग पैटर्न, है ना, क्रॉपिंग पैटर्न, क्रॉपिंग पैटर्न।
यानी कि फसल लगने लगाने का पैटर्न अलग अलग प्रकार की आती है। And type of farming, and type of farming and कृषि पद्धति, कृषि पद्धति, ठीक है। सबसे पहले हम एक सरल भाषा में समझते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है ऑर्गेनिक फार्मिंग, ठीक है। ऑर्गेनिक फार्मिंग यानी कि इसे कहा जाता है ऑर्गेनिक फार्मिंग, इसे कहा जाता है जैविक कृषि। ये प्रश्न आपको आएगा, जैविक कृषि आपसे कभी ना कभी डेफिनेटली टकराएगा। ये मान के चलो टू मार्क्स के भी, भी रेडी रख सकते हो, फोर मार्क्स में भी रेडी रख सकते हो, ठीक है। ये पॉइंट आप लोग को अच्छे से नोट करनी है, ठीक है। ये बातें आपका ऑर्गेनिक फार्मिंग में क्या है एग्जैक्टली वो जो पॉइंट्स हम नोट करेंगे उसको अच्छी तरह से समझना, ठीक है। लिखेंगे father of organic farming Albert Howard, इसका जो है हमारे पास आएगा अल्बर्ट हावर्ड, ठीक है, ऑर्गेनिक फार्मिंग के फाउंडर, ठीक है। इसमें लिखना है hundred percent organic manures, hundred percent organic manures यानी सौ प्रतिशत जो है जैविक खाद का प्रयोग किया जाएगा। No inorganic organic oblique fertiliser use, ठीक है। लिखेंगे कन्वेंशनल पारंपरिक एवं न्यू टेक्निक का मिक्सचर। देखो इन जनरली न्यू टेक्निक हम यूज पहले नहीं करते थे, आजकल देखते हैं न्यू टेक्निक यूज करने लगे। पहले आप कहेंगे कन्वेंशनल कहेंगे तो क्या क्या है, आ, बैल का जो है हल या भैंस आ, जो है भैंसा का जो है हल जो है उसी को चलाने लगेंगे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है आज।
बहुत कम पॉसिबल है। लेकिन हमने क्या किया है, किसी भी प्रकार का कोई भी ऐसा इनऑर्गेनिक मैन्यूज, इनऑर्गेनिक जो है फर्टिलाइजर यूज नहीं किया, लेकिन हमने कन्वेंशनल के साथ थोड़ा न्यू टेक्निक भी यूज कर लिया। कन्वेंशनल ये है कि हम ऑर्गेनिक मैन्यूर यूज कर रहे हैं, और न्यू टेक्निक ये है कि फसल की, वो धान के खेत की प्लगिंग जो कर रहे हैं, जुताई जो कर रहे हैं, साथ ही साथ हम वहां पर कुछ ऐसी चीजों का टेक्निक का यूज कर रहे हैं, वीडीसाइड में भी हम नए टेक्निक का यूज कर रहे हैं, तो आप इस बात को न्यू टेक्निक में कंसीडर करेंगे आप, ठीक है। बातें समझ में आ रही है? तो ये आपका ऑर्गेनिक फार्मिंग। अच्छा, इसमें अगला पॉइंट लिखेंगे, अगला पॉइंट लिखेंगे, we can use mycorrhiza comma fungus, mycorrhiza comma fungus comma algae. तो माइकोराइजा हो गया, एल्गी हो गया, ये सब का भी प्रयोग कर सकते हैं। माइकोराइजा, शैवाल, ये सब का भी यूज कर सकते हैं। कहां पर? सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ाने के लिए, है ना, क्रॉपिंग में, इज यूज इन क्रॉपिंग, ये क्रॉपिंग में यूज कर सकते हैं। अच्छा, एक पॉइंट और लिखो last, no pesticide use, pesticide use, किसी प्रकार का कोई भी क्या है पेस्टिसाइड यानी कीटनाशक उपयोग ही नहीं करते, किसी प्रकार का कीटनाशक उपयोग नहीं करते, कीटनाशक नहीं करते, ठीक है। ये बातें क्लियर हो गई सभी को, है ना। तो ऑर्गेनिक फार्मिंग जब आपको पूछा जाए, ऐसा लिखना, कृषि की वह पद्धति, कृषि की वह पद्धति जिसमें कि 100% हम क्या है पूर्णतः कार्बनिक खाद पर आधारित कृषि करते हैं, किसी प्रकार का उर्वरक प्रयोग नहीं करते, और इसमें हम कन्वेंशनल और नए तकनीक का समावेश के तहत आजकल वर्तमान में ये आ, जैविक कृषि का प्रचलन है, जिसमें कि हम किसी प्रकार का कीटनाशक का भी प्रयोग नहीं करते। This is the innovative techniques of the innovative and conventional technique in which there is no inorganic or fertilizer use, only we can use the 100% organic manures, no pesticide use. We can use the mycorrhiza, algae and fungus for the soil, in the increasing for the soil fertility. इस प्रकार की कुछ चीजें आप लिख सकते हैं, ठीक। ये ऑर्गेनिक फार्मिंग का है। 2 या 4 में आएगा तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो, बीच में ऑर्गेनिक फार्मिंग लिख दो ऐसा, और ऐसा ऐसा करके एरो लिख दो, बना दो। तो ये भी क्या है, इस प्रकार का प्रेजेंटेशन आप बनाने आना चाहिए। आपने एक जगह डेफिनेशन लिख दिया और इस प्रकार इसके क्या बेनिफिट है, इस प्रकार एक बॉक्स में आप बना दिए।
ठीक है, समझ में आया इन्हीं पॉइंट्स को? और अगर आपको स्पेस अलाउ कर रहा है तो आप लिखो शब्दों में। Next one, next one, zero budget farming. Zero budget farming, तो जीरो बजट फार्मिंग को भी हमको इसी तरह से समझना है। जीरो बजट फार्मिंग लगभग लगभग ऑर्गेनिक फार्मिंग ही है, लेकिन लिखेंगे इसमें दिस इज इनोवेटिव टेक्निक्स, यह एक नवाचारी तकनीक है in which, in which organic farming is continuously, organic farming is continuously applied for 3 years. यह एक नवाचार तकनीक है जिसमें कि 3 वर्ष तक लगातार जैविक कृषि की जाती है उस मिट्टी में। उस मिट्टी में 3 वर्ष तक लगातार क्या है, जैविक कृषि की जाती है। एंड या so that, so that soil fertility is increased. इससे क्या है, मृदा की उर्वरता बनी रहती है या बढ़ती है। सो दैट की soil fertility is, is it और मेंटेन और द इंक्रीज्ड, या तो मेंटेन रहती है या तो इंक्रीज होती है। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन यहां पर लिखेंगे, because there is no input cost, because there is no input cost, किसी प्रकार की कोई भी इनपुट खर्च, इनपुट खर्च कहने का मतलब ये है, इधर देखें कि जब किसान फसल उगाता है तो क्या है, पहले व्यवस्था करता है मैन्यूर्स की या फिर फर्टिलाइजर की, फिर व्यवस्था करता है क्या है, बाहर से सीड की व्यवस्था करता है, और क्या खर्च करता है, पेस्टिसाइड, जरूरत पड़ेगी तो पेस्टिसाइड की वो लगेगा उसको। इसके बाद किसान जो है बहुत सारे और इधर उधर की चीजें भी क्या है छोटे छोटे लेवल पे खर्च होते हैं। लेकिन अगर जीरो बजट फार्मिंग होगा तो 3 साल तक क्या किया आपने, इस जगह पर ऑर्गेनिक फार्मिंग किया। ऑर्गेनिक फार्मिंग में हम देखते हैं कि फर्टिलिटी सॉइल की इंक्रीज हो जाती है या एटलीस्ट मेंटेन तो रहती ही रहती है।
और उसके बाद जिस वर्ष आप फसल करने तीन साल कर लिए, चलो अब देखते हैं तीन साल बाद के बाद यहां पर देखते हैं नो फर्टिलाइजर, इवन फर्टिलाइजर की भी जरूरत नहीं पड़ती, ए सॉरी मैन्यूर्स की भी जरूरत नहीं पड़ती। फर्टिलाइजर तो करना ही नहीं करना है, बिल्कुल नहीं करना है, ना मैन्यूर जरूरत पड़ेगी ना फर्टिलाइजर जरूरत पड़ेगी। जो सीड वगैरह रहेगा तो वो भी क्या है, उन सीड का सिलेक्शन करेंगे जो आपके पास उपलब्ध है पहले से। और अगर आप इस इनपुट को बढ़ाना चाहते हैं तो ऐसे वैरायटी का सिलेक्शन करिए जो पहले कन्वेंशनल तरीके से चले आ रहे थे और जो आ, कहना चाहिए इजीली ग्रो कर जाएंगे। आपको वहां पर सिर्फ क्रॉपिंग करके छोड़ देनी है। आप कहेंगे कि ऐसे कैसे हो जाएगा, बिल्कुल होता है। कैसे होता है? क्योंकि तीन साल तक उसकी फर्टिलिटी इंक्रीज हुई है। वहां पर लगातार क्या कर रहे हैं हम, ऑर्गेनिक मैन्यूर का यूज कर रहे हैं, तो वहां पे छोटे छोटे ऐसे चीजें ग्रो कर गई जो एसिडिक सॉइल होने पर मारे जाते थे, जो पेस्टिसाइड छिड़कने पर मारे जाते थे, जो लाइक कहना चाहिए डिफरेंट नए टेक्निक का यूज करने पर बेचारे मारे जाते थे। अब उसमें अर्थवर्म भी है, अब उसमें छोटे छोटे एल्गी भी हैं, छोटे छोटे फंगस भी हैं, छोटे छोटे माइकोराइजा भी हैं, कुछ ऐसे नाइट्रोजन आ, कहना चाहिए एब्जॉर्ब करने वाले क्या है, लेग्यूम्स वाले जो है कुछ प्लांट भी हैं। तो इसमें देखते हैं कि जीरो बजट फार्मिंग में सभी टाइप की चीजें हो रही है। ठीक है, बात समझ में आई? चलो अब यहां पर नेक्स्ट लिखना मिक्स्ड क्रॉपिंग। ठीक है, मिक्स्ड क्रॉपिंग इसमें लिखना, मिक्स्ड क्रॉपिंग में हमको लिखना है एक ही स्थान पर, स्थान पर एक ही समय में, समय में एक से अधिक, एक से अधिक फसल का फसल लगाना क्या कहलाता है, क्या कहलाता है आपका मिक्स्ड क्रॉपिंग कहलाता है। देखो मैं इसमें एग्जांपल बताता हूं जो लिटरली छत्तीसगढ़ में अप्लाई किया जाता है। ये सॉइल है, सॉइल में आप पहले लगा देते हैं, यहां पर लगा देते हैं, यहां पर एक पॉइंट लिख लेते हैं यहां पर ठीक, अब उसके ऊपर लगा देते हैं आप, ये है आपका क्या है, अदरक, ये है आपका अदरक। ठीक, इसके ऊपर आप लगा देते हैं इस प्रकार जो सॉइल होती है ऐसा ऐसा बना के आप क्या लगा देते हैं, कोरिएंडर या धनिया लगा देते हैं। ठीक है, इधर क्या लगा दिए, धनिया लगा दिए, सब तरफ कोरिएंडर लगा दिए। इसके बाद हम क्या डाल देते हैं इसी में, लाइक जगह जगह पर क्या डाल देते हैं आपकी तूर की दाल, तूर की दाल, ठीक है, लेग्यूम्स वाले पौधे हैं, यहां पर डाल देते हैं। भाई उसका आपको पता है राहड़ या अरहर या जिसे हम कहते हैं तूर, ये क्या होते हैं, बड़े बड़े प्लांट होते हैं, इतने बड़े बड़े हाइटेड होते हैं। अब हमने इसमें मिक्स्ड क्रॉपिंग क्यों किया, मिक्स्ड क्रॉपिंग का और भी बता देता हूं सरल तरीका। यहां पर देखो फार्मिंग में, एग्रीकल्चर में बहुत सारी चीजें आजकल मत्स्य पालन यानी फिशरी को भी हम किसमें ले लेते हैं, एग्रीकल्चर में ले लेते हैं गवर्नमेंट के अकॉर्डिंगली। और इवन कोई क्या कर रहा है, पोल्ट्री फार्म भी खोला, उसे भी एग्रीकल्चर में इंक्लूड कर लिया जाता है आजकल नई डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली। पहले ऐसा नहीं था, पहले वो कृषि में नहीं आता था, लेकिन आजकल उसमें शामिल कर लिया जाता है। तो यहां चीजों को समझें, इसी जगह पर ये पॉन्ड है, पॉन्ड है तो इसमें फिश है, तो फिशरी हो गया। पॉन्ड के ऊपर क्या इस प्रकार क्या है, एक कोई पिंजरा टाइप का या कोई इस टाइप का स्ट्रक्चर बना दिए हैं किसी एरिया में, जहां पर आप क्या कर रहे हैं, पोल्ट्री फार्म कर रहे हैं, पोल्ट्री फार्मिंग हो रही है, ठीक है। और इसके अलावा इसमें क्या किए हैं, बहुत सारे लाइक अ डक यानी बदक का आप यहां पर क्या किए हैं, इस लाइक अ पॉन्ड में छोड़ दिए। तो इसी जगह फिश है, उसी जगह बहुत सारे बदक पालन किए हैं, यानी कि डक का फार्मिंग किए हैं। और यहां पर देखते हैं पोल्ट्री फार्मिंग भी हो गई है। एक ही जगह पर एक से अधिक प्रकार की चीजें हो रही है। Come to the agriculture point of view से यहां से देखो, एक ऐसी फसल, एक ऐसी फसल जिसमें कि देखते हैं कि जैसे जिंजर या अदरक, जिंजर था पहले क्या जमीन में रख देते हैं, इसका क्रॉपिंग, इसका हार्वेस्टिंग पीरियड कितना है देखो, इसका हार्वेस्टिंग पीरियड है एटलीस्ट नाइन मंथ। किसका, अदरक का। कोरिएंडर का कितना है, या फिर यहां पर तूर की दाल का देखते थे ये कितना है, सिक्स मंथ। ठीक, धनिया का कितना है, फोर्टी टू फिफ्टी डेज। मतलब पहले दो महीने में आपने किसको हार्वेस्ट कर लिया, कोरिएंडर को कर लिया। उसके बाद वहां सॉइल पड़ी हुई है, उसी जगह देखते हैं क्या है। अच्छा, ये कोरिएंडर की बात भी ये है कि अगर आप जड़ से उखाड़ोगे तो एक बार में ही कर सकते हो, नहीं तो उसको चुन के अगर लोगे ना तो चार महीने तक, वो पांच महीने तक उससे क्या फसल ले सकते हैं आप।
तो एक ही सॉइल में एक से अधिक चीजें, पहला को आपने टू मंथ में हार्वेस्ट किया, दूसरे को सिक्स मंथ में किया और तीसरे को आपने नाइन मंथ में किया, एट टू नाइन मंथ में किया। एक ही जगह एक से अधिक फसल, देखो एक ही स्थान पर एक ही समय में एक से अधिक फसल लगा रहे हैं, लेकिन सबका हार्वेस्टिंग पीरियड अलग अलग है, तो इसे क्या कहते हैं? मिक्स्ड क्रॉपिंग कहते हैं। चाहे ये लिखो चाहे वो लिखो। छत्तीसगढ़ में तीवरा जानते हो, गांव तरफ होता है तीवड़ा, क्या बोलते हैं इंग्लिश में उसे बताओ, जो भी है। अभी छत्तीसगढ़ सरकार उसे खरीदने के लिए क्या कर रही है, एक प्रकार का दाल पल्सेस है, ठीक है। तो तेवड़ा कब लगाया जाता है? अभी धान का सीजन है, धान का जो है फसल जब ये यहाँ पर ग्रो हो गया है, पकने वाला है, चलो पक भी गया है, और इसे क्या कर देगा किसान, काट देगा, काट देगा। यहाँ पर काटने पर क्या होगा, ये तो ऊपर वाली चली गई कहां पर, खलिहान में चली गई, जहां पर आपको धान को फिर फाइनली और ज्यादा आगे प्रोसीजर के थ्रू बाद में जाना है और मंडी ले जाना है। लेकिन इसका ठूंठ बच गया जमीन में, ठूंठ बच गया और उसके नीचे जो है मॉइस्चर अभी भी रहता है, तो वहां पर हम तेवड़ा डाल देते हैं। और तेवड़ा की फसल जैसे ही डालते हैं ना, तो वो एक महीना डेढ़ महीना आसपास से छोड़ देते हैं, उसके बाद ग्रो हो जाता है। तेवड़ा की फसल कितनी होती है, इतनी बड़ी होनी चाहिए बस, उसके बाद बहुत सारा तेवड़ा होने लगता है। तेवड़ा इट टाइप ऑफ पल्सेस, एक प्रकार का दाल का टाइप है। हालांकि उसके कुछ जेनेटिकली कुछ प्रॉब्लम के कारण जो है तेवड़ा को बैन लगा हुआ था। आपको बता दूं विलेज एरिया में बैन वैन की कुछ खास उतना लोग तवज्जो नहीं देते थे पहले, आज भी, आज तो अभी सरकार ने उसे फिर से क्या है बैन को तोड़ दिया, हटा दिया है कि अब तेवड़ा को एमएसपी में खरीद रही है गवर्नमेंट, तो ऑब्वियसली लोग तो एंथुसियास्टिक तरीके से उसे उगाने लगेंगे, मोटिवेट होंगे इनफैक्ट, ठीक है। तो चलो यहां पर ये बात समझे, मिक्स्ड क्रॉपिंग की बात समझ में आई। तो यहां पर धान की फसल उग गई, ले गए, उसके बाद उसमें तिवड़ा की फसल लगा दी गई। क्यों? क्योंकि इस धान के ठूंठ में आप करोगे क्या, आप क्या करोगे उससे? धान की ठूंठ तो वैसी की वैसी रही रहने वाली है। कुछ समय बाद क्या है, समर सीजन आएगा, फिर रेनी सीजन आएगा, तो फिर क्या करोगे, खेतों की जुताई करके प्लगिंग करके फाइनली फिर से क्या करना है, नया वहां पर धान की फसल लगानी है। तो आप कब हार्वेस्ट कर रहे हो इसे? अभी दिसंबर जनवरी में, नवंबर दिसंबर जनवरी में, भाई एक नवंबर से तो सरकार धान की फसल खरीदती है, तो अभी क्या है, क्या है, हार्वेस्टिंग पीरियड है। जैसे हार्वेस्ट कर लिए उसके बाद तो तीन चार महीने पांच महीने ऐसे खाली छोड़ना है, अगर रबी क्रॉप नहीं कर रहे हो तो। रबी क्रॉप करोगे तो चलो उसमें तिवड़ा नहीं ले सकते आप, तो उसे छोड़ दिए। तो तिवड़ा की फसल जो है दो से तीन मंथ लगता है। तो एक ही सॉइल में एक ही समय में एक से अधिक फसल हम लगा रहे हैं, इसे मिक्स क्रॉपिंग कहते हैं, ठीक है। जो आपको प्रैक्टिकली लग रहा है सही, आप इसे लिख सकते हो। ये बेस्ट एग्जांपल इसलिए है क्योंकि ये पैटर्न अभी थोड़ा इनोवेटिव है, ठीक है। आप लोग जानते हो रोजेस, गुलाब, गुलाब की भी खेती होती है, पता है? गुलाब की खेती के समय भी वहां पर कुछ चीजें मिक्स कर सकते हैं उसमें।
गुलाब की खेती जहाँ हो रही है वहाँ पर दूसरे फ्लावर्स की भी पैरेलली क्रॉपिंग कर सकते हैं। एक रोजेस की वैल्यू जो होती है अगर आपको बल्क में तो सेवन रुपीज एट रुपीज जो होती है उनको जो है दिया जाता है। सरकार इसे फ्लोरिकल्चर कहा जाता है, फूलों की खेती को फ्लोरिकल्चर कहा जाता है। और मार्केट में क्या है, रोजेस की बहुत ज्यादा या इनफैक्ट फ्लावर्स की बहुत ज्यादा क्या है कंजम्पशन है, अलग-अलग लेवल पे कंजम्पशन है। एक तो क्या है बुके वगैरह में एक जनरली यूज होता है, इन जनरली उससे भी ज्यादा क्या होता है, गुलाब जल बनाने में यूज होता है। गुलाब का एक्सट्रैक्ट, गुलाब के जो पेटल्स होते हैं, पेटल्स यानी वही जो कलरफुल पेटल्स ऑलवेज क्या होते हैं, कलरफुल होते हैं। कलर अगर व्हाइट है तो व्हाइट भी कलर माना जाएगा। वो क्यों होता है पता है? पॉलिनेशन के लिए, इंसेक्ट को अट्रैक्ट करने के लिए वो होता है बेसिकली, पेटल्स का कलर कलरफुल होता है। हाँ, तो मैं समझा रहा था कि अगर हमारे पास जो है पेटल्स जो है कलरफुल होता है तो कलरफुल होने पर क्या होगा, वो लाइक पॉलिनेशन में हेल्प करेगा। पॉलिनेशन क्या होता है, मेल गैमेट को फीमेल गैमेट तक पहुंचाना, मेल गैमेट का फीमेल गैमेट तक ट्रेवल करना, सो, सो that की फर्टिलाइजेशन हो सके, उसे परागण या पॉलिनेशन कहते कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आपको क्या समझना है कि गुलाब की पंखुड़ी को हम क्या करेंगे, उससे क्या करेंगे, बॉईल करेंगे। बॉईल करने पर उसका एक्सट्रैक्ट जो होगा, उसी एक्सट्रैक्ट को ही तो क्या है जिसमें मिलाया जाता है। फिर डाबर गुलाबरी और जो चीजें आप मार्केट में देखते हैं ना, ये वही चीजें हैं और ये ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है। क्या होता है, गुलाब जल में दो ही कंटेंट होते हैं, गुलाब का एक्सट्रैक्ट और वाटर। और उससे क्या होती है कि उसे यूज करते हैं ऑर्गेनिक चीजें, जैसे वैसलीन ऑर्गेनिक है, वैसे ये भी ऑर्गेनिक है। ठीक है, आप इसके अलावा अगर आप बात करेंगे कि आजकल खासकर हॉर्टिकल्चर को लेकर गवर्नमेंट बहुत ज्यादा एंथुसियास्टिक है, बहुत ज्यादा उत्साहित है कि लोग हॉर्टिकल्चर की चीजों को भी अपनाएँ। हॉर्टिकल्चर में देखते हैं कि जगह-जगह सीजीएम गुआवा यानी कि गुआवा की क्रॉप ली जा रही है। जगह-जगह आप देखते हैं कि लाइक पापेया का जो है क्रॉप लिया जा रहा है। कहीं पर क्या देखते हैं कि हॉर्टिकल्चर के साथ साथ देखते हैं कि पैरेलली उसी जगह पर आप हॉर्टिकल्चर तो जम, पेड़ तो जमीन, यहाँ पर देखते हैं पेड़ इस प्रकार ऊपर उगेगा तो फसल तो ऊपर लगने वाले हैं, जमीन में क्या होगा, तो जमीन में होता है आपका ओवरऑल यहाँ पर आप किसी प्रकार के कुक्कुट पालन या पोल्ट्री फार्मिंग या फिर किसी प्रकार के जो है देसी टाइप के जो है जैसे देसी मुर्गा या देसी हैंस वगैरह की है पालन की जा रही है। क्यों? क्योंकि वो एक तरह से दूसरा भी हेल्प करते हैं कि नीचे जो इंसेक्ट वगैरह होते हैं जो पेड़ को नुकसान पहुंचाएँगे तो उसको वो लोग खा जाते हैं, इनफैक्ट उसको उनके फूड चेन का हिस्सा होता है। तो हम यहाँ पर ये बात समझ रहे हैं भाई कि बेसिकली हम मिक्स्ड क्रॉपिंग के कई सारे एग्जाम्पल रख सकते हैं, कई सारे एग्जाम्पल रख सकते हैं। ठीक है, चलो एक पॉइंट और लिखो, रिले क्रॉपिंग।
R E L A Y, relay cropping लिखेंगे। Relay cropping is a type of mixed cropping, a type of mixed cropping, यह भी एक प्रकार की मिश्रित कृषि, कृषि का ही प्रकार है। नेक्स्ट लिखना, नेक्स्ट लिखेंगे यहां पर कमर्शियल फार्मिंग, वाणिज्यिक कृषि। वाणिज्यिक कृषि या कमर्शियल फार्मिंग। तो कमर्शियल, कमर्शियल फार्मिंग की बात जब हम करते हैं तो कमर्शियल फार्मिंग में हमारे पास आता है कि हम किसको कैश क्रॉप को ज्यादा फोकस करते हैं। कैश लिखो, commercial farming cash crop is, cash crop is, is in priority for farming. यह नकदी फसल को प्राथमिकता दी जाती है। And those type of cash crop and those type of cash crop which have highly demands in the market. और ऐसी प्रकार की नकदी फसल होती है जिसकी बाजार में मांग होती है। जैसे कि आप कैश क्रॉप में बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे कि हम बात करते हैं जूट, जैसे कि हम बात करते हैं कॉफी, जैसे कि हम बात करते हैं टी, ठीक है, इस टाइप की चीजें जो होती हैं ये कैश क्रॉप है। इवन आप ग्राउंड नट को भी ले सकते हो, ग्राउंड नट को भी ले सकते हो, हालाँकि ग्राउंड नट को अलग फॉर्म में भी ले लिया जाता है, तो ग्राउंड नट को भी ले सकते हो। कैश क्रॉप नकदी फसलें, ठीक है, कॉटन, कॉटन, इस प्रकार की चीजें जो होती हैं ये सब क्या है, कैश क्रॉप, ये वाणिज्यिक कृषि होती है जो मार्केट में डिमांड इसकी ज्यादा है। ठीक है, देखेंगे हरियाणा एंड पंजाब, हम जितने भी बासमती राइस वगैरह खाते हैं ज्यादातर हरियाणा पंजाब में खूब सारा उगाया जाता है। वो कैश क्रॉप नहीं है, लेकिन बासमती राइस को क्या देख रहे हैं कि नॉर्मल राइस आपको कितना मिल रहा है, अगर राशन की दुकान में जाओगे तो एक रुपए मिलता है, अगर आप पीडीएस की दुकान में जाओगे तो एक रुपए मिलता है, लेकिन वही आकर किराना शॉप में जाओगे तो 35 से 50 60 रुपीज तक मिलता है। लेकिन अगर उसे पैकेजिंग कर दिया जाए तो वही आप इंडिया गेट बासमती राइस को कितने में, सौ रुपए से ज्यादा में खरीद रहे हैं, या किसी और भी बासमती राइस को खरीद रहे हैं। एक किलो राइस की वैल्यू सोचो कितना ज्यादा है, एक किलो राइस की वैल्यू कितना ज्यादा है देखो। तो आप यहाँ पर कैश कॉमर्शियल फार्मिंग जिसकी मार्केट में डिमांड है उसी चीजों को यहाँ पर ज्यादा फार्मिंग किया जाता है। नेक्स्ट वन, यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट समझाता हूं कि आप लोग सुने हो ब्राउन राइस का नाम, कभी नोटिस किए हो ये ब्राउन राइस इतना कॉस्टली क्यों बिकता है? Brown rice and polished rice, मैं आपको यहां पर थोड़ी सी बात बता रहा हूं। Polished rice and golden rice, golden rice, ये तीनों चीजों को थोड़ा समझिए क्या है। देखो, जो हम अभी नॉर्मली मार्केट में जो खरीद के अगर खाते हैं, जनरली छत्तीसगढ़ में तो घर घर में होता है, लेकिन फिर भी हम अर्बन सिटी में और मान लो उसे खरीद के खा रहे हैं, तो वो पॉलिश्ड राइस होती है। पॉलिश्ड राइस का मैं कहने का मतलब एक जो है ये धान का क्या है, एक दाना है। धान के दाने के अंदर क्या है बेसिकली यहां पर राइस है, ये राइस है, ये क्या है, राइस है, ये सॉलिड होता है। अब आपको फोकस किस पर करनी है कि भाई ये जो धान की बाली जब रही होगी, ये धान की बाली बहुत जब रही होगी, इसमें तो और भी बहुत सारे अलग-अलग धान उगेंगे, लेकिन क्या ये बता सकते हैं कि पहले ये ग्रीन रही होगी? यस और नो? पहले ग्रीन रही होगी। ग्रीन होने के बाद ये जब पक गई तो किसमें कन्वर्ट हो गई? गोल्डन में कन्वर्ट हो गई, गोल्डन कलर हो गया। तो ये गोल्डन राइस नहीं है भाई, ये गोल्डन कलर हुआ, उसका कौन सा छिलका। आप क्या करते हैं, इसी उसको हार्वेस्ट करके लाते हैं और राइस मिल में ले जाते हैं और फाइनली उससे क्या निकलता है, राइस निकलता है। राइस का दाना इस प्रकार का शेप का है, जिसको आपने क्या कर दिया, थोड़ा पॉलिश कर दिया, मतलब ऊपर ऊपर एरिया को क्या कर दिया, उसके अपर लेयर को या आउटर लेयर को थोड़ा सा क्या है एक्स्ट्रा थोड़ा आपने क्या कर दिया, उसको हटा दिया, रिमूव कर दिया। तो ये धान का, ये जो चावल का दाना अब इस प्रकार हो गया। पहले इसका देख रहे हैं कि रेडियस ज्यादा है, अब ये देख रहे हैं पतला हो गया।
बहुत व्हाइट दिखेगा, लेकिन सब न्यूट्रिशन तो गायब हो गया भाई, क्योंकि आपने आउटर लेयर को हटा दिया। बचा क्या है? केवल कार्बोहाइड्रेट। ये धान को अगर हम क्या करते हैं, ये जो राइस के दाने को अगर हम खाते हैं नॉर्मली, तो जनरली हम घर में जैसे रखते हैं ना, ये बेसिक यही बात है। लेकिन जब पैकेट वाला खरीदते हैं ना, तो वो क्या है बेसिकली, वो ये वाली पॉलिश राइस है। अब थोड़ा यहां पर कुछ कंसेप्ट समझो कि धान की जो छिलका था, उस छिलके से क्या है, कुछ न्यूट्रिशन रहता उसमें। ये न्यूट्रिशन इसके अंदर जाता, राइस के अंदर जाता, क्योंकि उसी से अटैच्ड वाला एरिया था, अटैच वाला जोन है, तो इसमें न्यूट्रिशन है, इसमें न्यूट्रिशन गायब हो गया। मैं ऐसा क्या करूं कि इसमें हंड्रेड परसेंट न्यूट्रिशन को मैं ले लूं, तो मैं क्या करता हूं, धान को सीधा सीधा क्या करता हूं, बड़ी सी ऐसे कंटेनर में क्या किया जाता है, बड़े से कंटेनर में इस प्रकार हम देखते हैं, बड़े से कंटेनर में इस प्रकार इसे धान को इस प्रकार उबाला जाता है। उबाला नहीं जाता, स्टीम दिया जाता है, स्टीम करते हैं। स्टीम करने पर चावल का दाना तो व्हाइट होता है, जैसे स्टीम करते हैं ना तो धान चावल के ऊपर जो छिलका है, जिसे हम धान कह रहे हैं, उसमें भी न्यूट्रिशन का कंटेंट है, वो जो है सीधा सीधा क्या होता है, इसके अंदर चला जाता है। किसके अंदर? इसके अंदर चला जाता है। अब ये जो राइस का कलर व्हाइट से किसमें हो जाता है, ब्राउन में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसे हम सामान्य भाषा में क्या कहते हैं, उसना चावल कहते हैं, उसना राइस कहते हैं, और इंग्लिश में उसे ब्राउन राइस कह देते हैं। अगर इसको ही क्या है, बॉक्स में यहां पर रख दो, एक केजी कितना है, 250, 200 किलो तक ले देते हैं। जबकि है क्या, बेसिकली उसना राइस है जो घर घर में विलेज एरिया में छत्तीसगढ़ी में खाया जाता है। छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, वेस्ट बंगाल इस एरिया में उसना राइस बहुत खाया जाता है। लेकिन आप नॉर्थ इंडिया की बात करें, साउथ इंडिया की बात करें, तो यहां पर इस प्रकार का उसना राइस है ना, ब्राउन राइस नहीं खाया जाता। ब्राउन राइस की खास बात क्या है, चावल का जो छिलका था उसका न्यूट्रिशन उसमें चला गया, किसमें, उस चावल के दाने में, क्योंकि आपने स्टीम किया है, स्टीम किया तो उसके अंदर चला गया, और इस प्रकार देखते हैं कि वो बहुत ज्यादा न्यूट्रिशियस हो गया। जबकि पॉलिश राइस हम खा रहे हैं तो क्या उल्टा न्यूट्रिशन को हटाने का काम कर रहे हैं। ब्राउन राइस यानी उसना चावल न्यूट्रिशन डालने का काम होता है, ठीक है। और जो क्या है डायबिटीज पेशेंट है वो उनको राइस मना किया जाता है, लेकिन वो ब्राउन राइस को खा सकते हैं, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट यानी कि स्टार्च का लेवल के साथ साथ दूसरे न्यूट्रिशन भी हैं, जबकि यहां पर केवल कार्बोहाइड्रेट है। आपकी हमारे दिन भर की टोटल एनर्जी रिक्वायरमेंट कितनी होती है, पच्चीस हजार, पच्चीस सौ से क्या तीन हजार किलो कैलोरी चाहिए होती है। गर्ल्स को पच्चीस सौ, और जो ज्यादा हार्ड वर्क गर्ल्स को एक्चुअली टू थाउजेंड की किलो कैलोरी की जरूरत पड़ती है, और बॉयज लोगों को या फिर कहा जाए मेल फीमेल वर्ड यूज करते हैं, फीमेल को टू थाउजेंड किलो कैलोरी, फीमेल को, और मेल को जो है आपका 2500 किलो कैलोरी, और जो हार्ड वर्कर, जो लेबर कैटेगरी के या जो रिक्शा वाला या जो बहुत मेहनत करने वाला व्यक्ति है उसको 3000 किलो कैलोरी एवरीडे रिक्वायर्ड होती है। आपकी टोटल एनर्जी रिक्वायरमेंट का 70% की पूर्ति किससे करनी है? कार्बोहाइड्रेट से करनी है, ठीक है। रेस्ट पार्ट किससे करनी है? फैट से करनी है। और प्रोटीन को ब्रेक डाउन होना ही नहीं देना है, होने ही नहीं देना है। These are the three basic nutrient, carbohydrate, fat और प्रोटीन। इसे प्राइमरी न्यूट्रिएंट भी कहा जाता है। तो हम कार्बोहाइड्रेट, देखो प्रॉब्लम तब होती है आप खूब सारा क्या कर रहे हो, कार्बोहाइड्रेट इंटेक ले रहे हो, फैट इंटेक ले रहे हो, खूब सारा लेने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्रोवाइडेड क्या कि आप उस लेवल पर क्या करो, फिजिकल वर्क करो। आप खूब सारा खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, आप फैटी हो गए, कार्बोहाइड्रेट स्टोर होने लगा, फैट स्टोर होने लगा, इवन फैट भी, कार्बोहाइड्रेट भी कभी स्टोर होगा ना, बाद में फैट में कन्वर्ट हो जाता है। तो प्रॉब्लम तब है, प्रोटीन का कंटेंट आपके फूड में ज्यादा होना चाहिए। कार्बोहाइड्रेट फैट तक सर्टेन लेवल पर जरूरी है ही, लेकिन प्रोटीन का इंटेक भी ज्यादा होना चाहिए, क्योंकि बॉडी बिल्डर है, शरीर का निर्माता है। तो मैं आपको ब्राउन राइस की बात जो बता रहा था, ये ब्राउन राइस आपके लिए यूजफुल क्यों है? क्योंकि ये इसमें न्यूट्रिशन होता है, इसलिए हम इसे खाते हैं, ठीक है। जो जिम वगैरह करते हैं। अच्छा, आप गोल्डन राइस की बात कर देते हैं। ये क्या है, एक हाइब्रिड टाइप की वैरायटी है जिसमें कि विटामिन ए होता है, विटामिन ए होता है, इसको गोल्डन राइस कहते हैं। तो विटामिन ए, देखो विटामिन उसमें होता नहीं है राइस में, लेकिन जेनेटिकली मॉडिफाइड करके इसे जीएम क्रॉप भी कहते हैं। जीएम क्रॉप यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप करके ऐसा टाइप का हम उसमें मॉडिफिकेशन कर देते हैं कि उसमें विटामिन का कंटेंट आ जाता है, इसे क्या कहते हैं, जीएम क्रॉप कहते हैं। बातें समझ में आई? ठीक, चलो आगे लिखेंगे यहां पर type of of crop, type of crop, इसमें पहला लिखेंगे खरीफ क्रॉप, खरीफ क्रॉप, दूसरा है रबी क्रॉप और तीसरा है जायद क्रॉप, जायद क्रॉप, ठीक है, जो लिख सकते हैं जायद क्रॉप या इस प्रकार लिखते हैं। इसमें लिखना देखो इसमें आपको लॉजिक ये लगाना है, खरीफ और रबी, रबी जो है जनरली समर सीजन में उगाया जाता है और ये क्या होता है, रेनी सीजन में उगाया जाता है। तो रेनी और समर के बीच में क्या होता है, रेनी और समर के बीच में क्या होता है, विंटर होता है। तो लेकिन आप ये बात समझो ना भाई, यहां पर इसका हार्वेस्टिंग पीरियड और आ, वो पीरियड को अगर हम बात करेंगे तो जायद क्रॉप कब लगाया जाएगा, तो जायद क्रॉप को आप देखें दोनों के बीच का सैंडविच का फिलिंग है समझो। खरीफ रेनी सीजन में, रबी जो है आपके विंटर समर सीजन में होता है। लेकिन आपको यहां पर लिखना है एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, ऐसा करके एक बॉक्स बना लो, इधर भी एक बॉक्स बना लीजिए और तीसरे में भी ऐसा बॉक्स बना लीजिए, और इसमें लिखना है, पहले में लिखना है बुआई यानी कि सोइंग, ठीक है, और यहां पर कटाई यानी कि हार्वेस्टिंग, ठीक है। तो जब हम यहां पर कब बुआई करेंगे, यानी कब उसमें क्या है प्लांटेशन स्टार्ट करेंगे या फिर जब इसमें सोविंग करेंगे, तो यहां पर यह बात रखना, अक्टूबर नवंबर में, सॉरी जून जुलाई में हम क्या करते हैं, जून जुलाई में इसी समय बरसात आती है, तो जून जून जुलाई में हम क्या करेंगे, बुआई करेंगे। और कौन से नवंबर में, न, कौन से मंथ में, अक्टूबर नवंबर लिख सकते हो या नवंबर दिसंबर लिख सकते हो, अक्टूबर नवंबर भी लिख सकते हो, नवंबर दिसंबर लिख सकते हो। बेस्ट है अक्टूबर नवंबर लिखो, दिसंबर मत करो, अक्टूबर नवंबर लिखो। इसे मैं भी करेक्ट कर लेता हूं, अक्टूबर नवंबर में हम उसकी कटाई कर देते हैं। परफेक्ट एग्जाम्पल लिखने, एग्जाम्पल के लिए जगह छोड़ना भाई, है ना। समर सीजन की बात होती है, जब यह हार्वेस्ट हो गया तो हार्वेस्ट हो गया तो अगर आप यहां पर बात करेंगे क्या करना पड़ेगा फिर, तो यहां नवंबर मंथ में क्या करेंगे, बी सीड सोविंग करेंगे, है ना, नवंबर मंथ में। तो नवंबर दिसंबर ये हो गया आपका, और यहां पर क्या हो गया, मार्च अप्रैल, मार्च अप्रैल ये हो गया। कई बार वो मई चला जाता है। और जायद फसल की बात जब हम करते हैं तो यहां पर इसको लिखना है, इसे लिखना है हम इसी मार्च अप्रैल में और यहां पर जून तक, ठीक है, मार्च अप्रैल में बोते हैं और जून जुलाई में होता है। एग्जाम्पल के साथ आपका क्लियर होगा, एग्जाम्पल में बेहतर क्लियर होगा। पहला लिखेंगे एग्जाम्पल आपका खरीफ का, तो rice, wheat, rice, wheat, sorry wheat को आप लोग रबी में लेना प्लीज करेक्ट, व्हीट को रबी में लेना आप लोग, माय मिस्टेक, एग्जाम में पूछा जाता है इसलिए इसको विशेष तौर पे ध्यान रखने की जरूरत है। आपको फसल आता है रबी क्रॉप, खरीफ क्रॉप कौन सा है, तो लिखेंगे खरीफ क्रॉप में राइस, उसके बाद लिखेंगे मेज यानी मक्का, मेज मक्का, उसके बाद लिखेंगे कॉटन, कॉटन, उसके बाद यहां पर लिखेंगे ज्वार बाजरा, उसके बाद मिलेट, मिलेट यानी रागी, मूंगफली, पीनट यानी ग्राउंडनट, मूंगफली, मूंगफली, रागी यानी मिलेट हो गया। इवन सोयाबीन को भी किसमें लिखेंगे, इसी में लिखेंगे, सोयाबीन को भी इसी में लिखेंगे। I repeat again, rice, maize, cotton, ज्वार बाजरा, इवन मूंगफली, रागी। एक दो नाम और लिख लेंगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। जितने भी ऐसे देखते हैं कि आ, सीसेम सीड यानी तिल, उड़द एटसेट्रा। ठीक है, चलो अब खरीफ क्रॉप में यहां पर लिखना है, खरीफ क्रॉप में लिखना स्टार्ट करना व्हीट, बार्ले, व्हीट, गेहूं, बार्ले, जौ, बार्ले मतलब जौ, यहां पर लिखना सरसों, मस्टर्ड, उसके बाद लिखना यहां पर नेक्स्ट पोटैटो, आलू, नेक्स्ट मटर, मसूर एटसेट्रा। ठीक है, चलो जायद क्रॉप में हम बात करेंगे जो भी आप सैलेड के आइटम जैसा होता है ना, जैसे कि खीरा ककड़ी, खीरा ककड़ी, और इसके अलावा जैसे फ्रूट सैलेड में क्या तरबूज, खरबूज, ये सब आ जाते हैं, और भिंडी वगैरह, यानी कि सब्जियों की खेती ज्यादातर इसमें होती है। जायद क्रॉप में सब्जियों की तरबूज, खरबूज, ये सब चीजें हो जाएगी फल का, और सब्जियों की बात करेंगे भिंडी एटसेट्रा आ जाएगा, और ककड़ी, खीरा वगैरह ये सब चीजें आ जाएंगे। ठीक है, क्लियर।